Dosto, आप में से बहुत सारे लोगों का यह प्रश्न था कि भाई मेरा जो भी सिम कार्ड है वो विदेश में ले जाने के बाद यहाँ पर बंद हो गया है, वो चल नहीं रहा है, उसमें कोई कॉल नहीं कर पा रहे हैं, उसकी हेल्प से उसकी हेल्प से मैं कोई एसएमएस नहीं भेज पा रहा हूँ, उसमें नेटवर्क नहीं दिखाई दे रहा है। इस प्रकार की जो समस्याएं हैं वो देखने को मिल रही है, या फिर कोई और समस्या यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है जिससे ऐसा लग रहा है कि भाई जो मेरा सिम कार्ड है वो बंद हो गया है। और इस प्रकार की समस्या आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, क्या-क्या तरीके हैं, वो सभी तरीके आज के इस वीडियो के अंतर्गत मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूं। और इसकी मदद से आप 100% मैं आपको ये, ये बताना चाहूँगा कि आपका जो भी प्रॉब्लम है, जो कि सिम कार्ड बंद हो गया है, वो आप सॉल्व कर पाएंगे। चार स्टेप्स में ये आपको जानकारी समझनी है और चारों स्टेप्स आपको बारी-बारी से फॉलो अप करना है।
ओ भाई क्या कर रहा है?
जियो का सिम कार्ड यहाँ पर देखिए, अब ये भाई साहब लेके आ गए। आपका नाम सबसे पहले बता दीजिए।
अब क्या करूं, आप ही बताओ।
दीपक यादव।
ये कौन सी बात हुई, ये क्या हुआ?
सही जानकारी प्राप्त करने हेतु चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल का ऑप्शन जरूर सेलेक्ट करें। तो चलिए Dosto, हम लोग ये जान लेते हैं कि क्या-क्या आपको प्रोसेस करना होगा, कैसे आपका सिम कार्ड चालू होगा, उस प्रोसेस को समझ लेते हैं। तो पहला जो भी आपको प्रोसेस है, पहला जो स्टेप्स है, वो आपको इसके अंतर्गत ये चीज़ करना है कि आपको सबसे पहले चेक कर लेना है कि आपके नंबर पर कोई रिचार्ज या फिर कोई प्लान एक्टिवेट है या फिर नहीं। अगर यहाँ पर प्लान आपका एक्सपायर हो गया है तो आपका जो भी सिम कार्ड है इस रीजन से भी बंद हो सकता है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको एक रिचार्ज कर लेना है अगर कोई रिचार्ज नहीं है तो। और यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जो भी रिचार्ज होता है वो एक अलग टाइप का यहाँ पर रिचार्ज होता है, जिसको हम लोग इंटरनेशनल रोमिंग पैक के नाम से जानते हैं। तो रिचार्ज कैसे कैसे होता है, क्या क्या चीज़ें करके देख के करनी होती है, वो सब मैंने एक वीडियो के अंतर्गत बताया है, जिसका मैं आई बटन में लिंक दे दूंगा। यहाँ पर आप जब कभी भी रिचार्ज करने जाएंगे तो यहाँ पर इंटरनेशनल रोमिंग यहाँ पर इस ऑप्शन पर जाते हुए आपको रिचार्ज करना होता है, क्योंकि आप इंटरनेशनल ट्रेवल कर रहे हैं। और यहाँ पर एक चीज़ आपको और ध्यान देनी होती है कि जो भी आपका रिचार्ज है वो उसको जब भी आप रिचार्ज करने जाए तो यहाँ पर व्यू मोर के ऑप्शन पर जाके जो पैक का जो भी डिटेल है वो आपको ज़रूर चेक कर लेना है। पैक का डिटेल चेक करेंगे तो एक बात यहाँ पर आप ज़रूर चेक करिएगा, यहाँ पर कवर्ड कंट्री का एक ऑप्शन होता है। तो इसमें आप देखिएगा कि जहाँ पर भी आप ट्रेवल कर रहे हैं वहाँ पर जो भी आपका जो भी नंबर जो भी आप लेके जा रहे हैं वो इस लिस्ट में है या फिर नहीं। अगर वो इस लिस्ट में नहीं है, जैसे कि आप यहाँ पर यूएस जा रहे हैं, इस लिस्ट में यूएस का नाम नहीं है, तो वहाँ पर अगर आप ले जाएंगे तो ये जो भी प्लान है वो वर्क नहीं करेगा। हो सकता है वहाँ पर आपका जो भी सिम कार्ड नेटवर्क है वो नहीं आए। इसी तरीके से जैसे कि ये मैंने आपको एयरटेल का प्रोसेस बता दिया और ये आप देख सकते हैं जियो का है। जियो में भी इंटरनेशनल रोमिंग का यहाँ पर आप अब जाएंगे तो यहाँ पर सबसे पहले कंट्री सेलेक्ट करनी होगी। यहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं, जैसे कि मैंने जस्ट एक यू यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है इसी पर सेलेक्ट कर दिया हूँ, यूनाइटेड अरब अमीरात, ठीक है। इस पर मैंने जैसे ही यहाँ पर सेलेक्ट किया, प्लान का जो भी ऑप्शन है वो आ गया। तो इसी तरीके से आपको ये चीज़ ध्यान देनी है कि जो भी आप रिचार्ज कर रहे हैं उस देश में चलेगा या फिर नहीं चलेगा, ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। और इसी तरीके से आप वी आई का भी यहाँ पर देख सकते हैं। वी आई में भी जैसे ही आप जाते हैं रिचार्ज करने के ऑप्शन पे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि या जैसे कि यहाँ पर यहाँ पर जैसे कि पहले ही ऑप्शन में आपको दिखा दिया कि आपको कहाँ पे जाना है, यहाँ पर आप सर्च कर लीजिए, उसके बाद में प्रोसेस करके फिर रिचार्ज करिए। जैसे कि मैं यूएस पे यहाँ पर जा रहा हूँ, सेलेक्ट किया, उसके बाद में यहाँ पर प्रोसेस किया। तो जैसे कि जहाँ पे आप जा रहे हैं वहाँ का पैक डला होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आप दूसरे देश में जा रहे हैं पैक दूसरे देश देश का डला हो। तो ऐसा अगर आप करेंगे तो जो भी आपका प्लान है वो वर्क नहीं करेगा और हो सकता है कि जो उसमें सिम में नेटवर्क है वो ना देखने को मिले। तो देख लीजिए यहाँ पर जो भी वी आई का वी आई का जो भी पैक है वो अभी आ जाएगा और थोड़ा सा नेट स्लो है। तो ये देख लीजिए वी आई का जो भी पैक है वो निकल के आ गया है। इस तरीके से जो जिस भी आप देश में जा रहे हैं उसका आप नाम ध्यान से देख लीजिए। जैसे कि यहाँ पर मैं यूएस का प्लान कर रहा हूँ तो यूएस पे क्लिक करके उसके बाद में जो भी रिचार्ज है वो मैं करूँगा। तो पहले स्टेप में क्या करना है, देखना है कि रिचार्ज है या फिर नहीं। अगर रिचार्ज है तो जहाँ पर आप गए हैं वहाँ का पैक डला हुआ है नहीं, ये चीज़ें आपको पहले स्टेप के अंतर्गत आपको चेक कर लेनी है। पहला स्टेप फॉलो अप करने के बाद सेकेंड स्टेप पे आपको आ जाना है। सेकेंड स्टेप के अंतर्गत आपको सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर आपको सर्च का जो भी ऑप्शन होता है उस पर आपको क्लिक कर देना है। सर्च का ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको लिख करके सर्च करना है डाटा रोमिंग। ठीक है, यहाँ पर आप सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करके डाटा रोमिंग यहाँ पर आप सर्च करेंगे तो एक ऑप्शन आ जाता है डाटा रोमिंग का, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पर सबसे ऊपर एक ऑप्शन दिखेगा डाटा रोमिंग का। तो यहाँ पर डाटा रोमिंग अगर आपका बंद है तो इस तरीके से आपको ऑन कर लेना है। तो अगर आपका सिम वी आई का है, एयरटेल का है तो आपको बस इतना ही करना है। फिर उसके बाद में आपको जो थर्ड स्टेप है उसको आपको फॉलो अप करना है। और अगर आपका वो सिम कार्ड जियो का है तो एक चीज़ आपको और यहाँ पर कर लेनी है, आपको जो माई जियो का जो भी एप्लीकेशन है उसमें आ जाना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको मेन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर नीचे मेन्यू का ऑप्शन होगा। उसके बाद में मेन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद सब ऑप्शन यहाँ पर खुल के आ जाता है। उसके बाद में यहाँ पर आपको सेटिंग में चले जाना होगा। सेटिंग में आने के बाद में यहाँ पर इंटरनेशनल रोमिंग का एक ऑप्शन होता है, इसमें आपको चले आना होगा। उसके बाद में अगर आप रिचार्ज कर लिए हैं फिर भी आपका जो भी प्लान है वो वर्क नहीं कर रहा है तो यहाँ पर इंटरनेशनल का जो भी प्लान है वो आपको एक्टिवेट करना होगा जियो की तरफ से, जो कि सेटिंग के अंतर्गत जो कि मैंने आपको बताया इस तरीके से आपको मिल जाता है। यहाँ पर नीचे एक्टिवेट का बटन होता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। एक्टिवेट बटन पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से रिक्वेस्ट सबमिट हो जाएगा और कुछ टाइम बाद आपका जो भी प्लान है वो एक्टिवेट हो जाएगा। और अगर आपने माई जियो एप्लीकेशन में यहाँ पर आपने आ, मतलब लॉगिन करके नहीं रखा है और अगर आप ये चीज़ नहीं कर पा रहे हैं, अगर आप लॉगिन नहीं किए रहेंगे तो ये ऑफिस सी बात है आप नहीं कर पाएंगे। तो इसके लिए मैं लास्ट में एक कस्टमर सपोर्ट का नंबर दूंगा जिसकी आप हेल्प से यहाँ पर आप उसको ये रिक्वेस्ट आप चालू करवा सकते हैं। रिक्वेस्ट करके आप जो इंटरनेशनल रोमिंग का जो भी है ये चीज़ आप यहाँ पर उनसे आप बोल करके चालू भी करवा सकते हैं। ठीक है, अभी इन दोनों स्टेप्स को अगर फॉलो करने के बाद भी आपके फ़ोन में किसी भी प्रकार का सिग्नल नहीं आ रहा है तो आपको इस स्टेप्स को फॉलो कर लेना है। इसमें आपको सेटिंग में आना है, सिंपल सा सेटिंग में आने के बाद आपको सर्च के ऑप्शन पे जाना है। उसके बाद में यहाँ पर मोबाइल नेटवर्क लिखकर आप सर्च करेंगे तो कुछ इस तरीके का जो भी ऑप्शन है वो आ जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर मोबाइल नेटवर्क के ऑप्शन पर आपको जाना है। उसके बाद में यहाँ पर नीचे एक आपको ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आप देखेंगे नीचे एक ऑप्शन मिलेगा नेटवर्क ऑपरेटर्स का, ठीक है। इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर एक आप ऑप्शन ध्यान से नोटिस करिएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको जो भी सिम कार्ड है वो देख लेना है। जिस भी सिम कार्ड में नेटवर्क नहीं आ रहा है उस सिम कार्ड को यहाँ पर सिलेक्ट करना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको जो ऑटोमेटिकली का जो भी ऑप्शन है इसको आपको बंद करना है और बंद करने के बाद में कुछ इस तरीके से यहाँ पर मैन्युअली यहाँ पर सर्च करने का ऑप्शन आ जाएगा। इस पर आपको ओके पर क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद में ये जो नेटवर्क है वो सर्च करेगा। उसके बाद में कुछ टाइम बाद आपको लगभग कुछ टाइम बाद ये रिजल्ट आपको दिखाएगा। तो अभी जो भी प्रोसेस है पूरा हो चुका है। ये ये कुछ नेटवर्क हैं। तो यहाँ पर जो भी मेरा सिम कार्ड, जैसे कि मेरा जियो का सिम कार्ड है तो जियो का जो भी नेटवर्क है मैं उसको सिलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद में यहाँ पर जो भी ओके का ऑप्शन है उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो उसके बाद में जो रजिस्ट्रेशन है वो नेटवर्क का हो जाएगा। दोस्तों अभी तक जो मैंने आपको तीन तरीके बताए उस, उसको आपने फॉलो अप किया, बट स्टिल अभी तक जो आपका सिम कार्ड है वो वर्क नहीं कर रहा है, किसी भी प्रकार का कोई नेटवर्क अगर नहीं आ रहा है तो इस स्थिति में आपको हेल्प लेनी होगी कस्टमर केयर की। किस तरीके से हेल्प लेना है आइए उसको जान लेते हैं। अगर आपने ऐप लॉगिन करके रखा है ऐप में तो यहाँ पर ऐप में चले आना है। यहाँ पर हेल्प का एक अलग सेक्शन होता है, ये एयरटेल में है, यहाँ पर आप चैट कर सकते हैं उनसे ईजिली। इसी तरीके से अगर आपका जो भी सिम कार्ड है वो जियो का है तो आपको जियो में चले आना है। यहाँ पर लास्ट में एक ऑप्शन होता है जियो केयर का, आपको जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं जियो केयर पर, उसके बाद में कुछ इस तरीके का जो भी ऑप्शन है आपके सामने निकल के आ जाता है। उसके बाद में आप उनसे बात कर सकते हैं, चैट कर सकते हैं। उसके साथ ही अगर आपका मतलब कि वी आई का जो भी है वो क्या नाम है सिम कार्ड है तो आप वी आई के जो भी एप्लीकेशन है उसमें अगर आपने लॉगिन करके रखा है तो उसमें आ जाइए। उसके साथ में यहाँ पर एक ऑप्शन होता है हेल्प एंड सपोर्ट का, यहाँ पर आप ऑप्शन देख सकते हैं। उसके बाद में हेल्प एंड सपोर्ट पर जैसे आप क्लिक करेंगे उसके बाद में किस तरीके का क्या हेल्प चाहिए उसके बाद में आप उनसे लाइव इसमें भी यहाँ पर आप बात कर सकते हैं। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर लास्ट में एक ऑप्शन आ रहा है what can I help you, तो इस तरीके से आप हेल्प ले सकते हैं। इसी के साथ अगर यहाँ से आपको हेल्प नहीं लेना है, आपने लॉगिन करके नहीं रखा है, तो इस स्थिति में आपको सबका एक व्हाट्सअप नंबर है जो कि मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ और उसके बाद में आप उनसे व्हाट्सअप पे यहाँ पर आप लाइव चैट कर सकते हैं और उनसे बात करके जो भी अपनी जो भी परेशानी है, प्रॉब्लम है, वो यहाँ पर आप उनसे बात करके यहाँ पर डिस्कस कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप वी आई का देख लीजिए। वी आई के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिए जो भी नंबर है वो आप यहाँ पर ध्यान से नोट डाउन कर लीजिएगा। यहाँ पर नीचे इसका जो भी नंबर है वो ये देख लीजिए, ये वी आई का कस्टमर केयर का नंबर है और ये वेरीफाइड है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि, कि कोई आलतू फालतू मैं आपको नंबर दे रहा हूँ। तो ये वी आई का एक वेरीफाइड नंबर है और यहाँ पर आप नंबर देख सकते हैं। इस नंबर पे आपको लाइव चैट करनी है, उनसे बात करनी है, ठीक है। और जैसे कि जैसे ही यहाँ पर आप हाई लिख करके आप सर्च करेंगे मैसेज में, मैसेज में जैसे ही यहाँ पर आप टाइप करेंगे हाय सर या फिर हाई लिख करके जैसे आप भेजेंगे तो वो जो भी ऑप्शन है अदर्स वो आपको निकल के आ जाएंगे। यहाँ पर देख लीजिए इस तरीके से आ जाएंगी। उसके बाद मेन्यू पर चले जाना है। अगर आपको इंटरनेशनल प्रॉब्लम है, इंटरनेशनल रोमिंग को लेकर प्रॉब्लम है, इस पर आप क्लिक करिएगा, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर जो भी प्रॉब्लम है इस तरीके से यहाँ पर आएगा। उसके बाद में नंबर यहाँ पर दिखाया जा रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर इनसे लाइव चैट कर लेनी है, बात कर लेनी है। उसके साथ में अगर आपको उनसे कॉल पर बात कर लेनी है, बात करनी है तो यहाँ पर देख लीजिए ये एक कस्टमर केयर का जो भी नंबर है वो मैंने निकाला हुआ है। ये देखिए हर एक अलग सर्कल का अलग टाइप का नंबर है, जैसे कि दिल्ली का है, Gujarat का है, UP का है। तो जहाँ से भी आप बिलोंग करते हैं, ये मैं लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, आप वहाँ से इसको आप देख करके जो भी नंबर है वो आप निकाल लीजिएगा। उसके बाद में उनसे आप बात कर लीजिएगा। जिस भी आप स्टेट से बिलोंग करते हैं उनका जो भी नंबर है सामने लिखा हुआ है, उस पर आप बात कर लीजिएगा। तो आप या तो चैट कर लीजिए इसकी हेल्प से, आप we I we I app में अगर आपने लॉगिन कर रखा है तो वहाँ से आप चैट कर लीजिए, या फिर अगर आपने व्हाट्सअप से बात करनी है तो वहाँ पर आप आपको मैंने व्हाट्सअप नंबर दे दिया, वहाँ से आप यहाँ पर चैट कर लीजिए। नहीं तो आपको मैंने नंबर जो भी है लिस्ट वो मैंने आपको दिखा दी, वहाँ से भी आप उनसे बात कर सकते हैं। तो ये वी आई का जो भी हेल्पलाइन नंबर है वो मैंने आपको दिखा दिया। अब मैं अगर आपका वो सिम कार्ड एयरटेल का है तो एयरटेल के लिए भी एक नंबर है, यहाँ पर देख लीजिए एयरटेल इंटरनेशनल के नाम से ये नंबर सेव है और ये भी देख लीजिए वेरीफाइड है एयरटेल केयर का, ठीक है। उसके बाद में ये जो नंबर है वो आप देख लीजिए यहाँ से ध्यान से और इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। उसके बाद में यहाँ पर भी आप जैसे ही इस पर आप हाई लिखेंगे, यहाँ पर भी हम लिख देते हैं, ये देख लीजिए अभी मैंने हाई लिख दिया है। उसके बाद में उनकी तरफ से जस्ट यहाँ पर देख लीजिए मैसेज आ गया है, ठीक है। तो उनसे आप इस तरीके से बात कर सकते हैं और जो भी प्रॉब्लम है उसका आप सोल्यूशन ले सकते हैं। अगर आपको कॉल पर बात करनी है, ठीक है, उनसे अगर आपको कॉल पे बात करनी है, आपको चैटिंग नहीं करनी है तो भी यही नंबर है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिए यही जो नंबर है, जो आपका ये जो व्हाट्सअप नंबर है, सेम कॉलिंग भी नंबर है। आप किसी भी मोबाइल फ़ोन से, जो कि आपका दोस्त का हो, फ्रेंड का हो, किसी भी मोबाइल नंबर से आप जब कॉल करेंगे, जिस तरीके से 198 पर कॉल करने पर यहाँ पर कस्टमर हेल्पलाइन सपोर्ट आ जाता है, सेम उसी तरीके से इस नंबर पर जैसे ही आप कॉल करेंगे हेल्पलाइन जो भी सपोर्ट है वो आपके सामने यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद में वो बोलेगी मैम कि किस तरीके से मैं आपकी सेवा कर सकती हूँ ये सब। उसके बाद में कस्टमर केयर से आप बात भी कर सकते हैं इसी से, ठीक है। तो ये जो भी एयरटेल का प्रोसेस है वो मैंने आपको बता दिया, मैंने आपको एयरटेल का व्हाट्सअप से भी बता दिया। साथ में यहाँ पर आप एयरटेल का जो भी एप्लीकेशन में अगर आपने लॉगिन करके रखा है तो वहाँ से भी आप उनसे बात कर लीजिए, नहीं तो कॉलिंग के नंबर से वो जी वही जो नंबर है उस पर आप कॉल कर लीजिए जो भी व्हाट्सअप का है, ठीक है। अब यहाँ पर जियो का देख लीजिए, जियो I R support नाम से है ये, ठीक है। और इस ये भी ऑफिशियल है, यहाँ पर वेरीफाइड का जो भी है सिग्नल यहाँ पर लगा हुआ है, नंबर आप देख लीजिएगा, सेम यही नंबर है कॉलिंग का भी, साथ में व्हाट्सअप का भी। ध्यान दीजिएगा कॉलिंग भी आप इससे कर सकते हैं, कोई भी नंबर हो, कोई आपका दोस्त यार का हो, इंटर जो कि जहाँ पर भी आप गए हैं कोई दोस्त यार हो, उनसे भी आप इस नंबर पे लिख कर लिख करके आप लगवा सकते हैं, उनके फ़ोन से आप लगा करके जियो के कस्टमर केयर से आप सपोर्ट मांग सकते हैं। साथ में व्हाट्सअप पर जैसे ही आप इनको मैसेज करेंगे, जिस तरीके से मैंने वहाँ पर किया, इनको भी हमने हाई लिख करके भेज दिया। जस्ट यहाँ पर देखिए सीन हो गया है। उसके बाद में यहाँ पर भी सभी जो ऑप्शन है वो आ जाएगा। उसके बाद में किस तरीके से क्या हेल्प चाहिए वो सब आपको बता देना है, ठीक है। तो मैंने सभी का जो भी हेल्प सपोर्ट है वो भी मैंने आपको दिखा दिया किस तरीके से लेना है। जो कोई भी प्रॉब्लम हो आप अगर आपका सॉल्व नहीं हो रहा है तो इस तरीके से भी आप सॉल्व कर सकते हैं। तो I hope आपको इस वीडियो के थ्रू बहुत ही सारा हेल्प मिला होगा। और आप इंटरनेशनल अगर आप गए हैं, कहीं पर भी आप ट्रेवल कर रहे हैं तो उसकी हार्दिक शुभकामनाएं। साथ में यहाँ पर आपको जो भी आपका सिम कार्ड है वो इनकी हेल्प से आप ईजिली चालू कर पाएंगे। सभी का जो भी मैंने व्हाट्सअप नंबर है वो भी मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है इसी वीडियो में। साथ में जो भी वी आई का है वो नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर लीजिएगा। और इसी तरीके से कमाल की वीडियो आपको देखने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक जरूर करिएगा और कमेंट करके बताइए कैसा लगा वीडियो, हेल्प हुई कि नहीं, कोई प्रॉब्लम है तो वो भी आप हमको बता सकते हैं। साथ में इंस्टाग्राम का जो भी मेरा पेज है उस पर भी आप आकर के हमको फॉलो अप कर सकते हैं, ठीक है। Thanks for watching guys, bye bye, जय हिंद। कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर ही मैसेज कर सकते हैं।
Fearless.